आपको सूजी से बना हुआ धोकला, यह बताने जा रही हूं यह एक तरह से इंस्टेंट धोकला है इसके लिए हमें जिन जिन चीजों की जरुरत पड़ेगी, उनमें है सबसे पहले यह सूजी, यह थोड़ी रवेदार सूजी है, आधा किलो, दही, लाल मिच पाउडर, नमक, कटा हुआ हरा दनिया, कटी वी एक हरी मिर्च, तड़के के लिए जो चाहिए, तीन से चार कटी कटी वी हरी मिर्च, तीन चार स्प्रिक करी लीव्स, मस्टर्ड सीट, थोड़ा सा कुकिंग ओल, और फ्रूट सॉल्ट, आएए इसकी हम तैयारी करते हैं, सबसे पहले इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक एट करेंगे, लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कटा हुआ हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च, और एक कटोरी दही, इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स करना है, और थोड़ा थोड़ा पानी आट करते हुए, इसका एक स्मूध बैटर बनाना है, यह रेखे, बहुत ही जल्दी तयार हो जाता है वैसे यह, आप इक बटर तयार हो गया है, अब हम इसे फंद्रा से बीस मिनिट के लिए छोड़ देंगे, रेस्ट करने के लिए, और उसके बाद पर मैं इसे बना के रिखाती हूँ, यह रेखे, पंद्रा से बीस मिनिट बा करेंगे, यह रेखे, इस पर फ्रॉथ बनना शुरू हो गया है, और यह थोड़ा सूजी भी हलकी हो जाती है, फिटकर, एक टिन लिया है, मैंने, केक टिन है यह, इसे मैंने ग्रीस कर लिया है, थोड़े से ओयल से, अब हम इसमें यह पोर करेंगे, इसे उपर करेंगे, इस थोड़ा सा थाली रखें, क्योंकि यह थोड़ा सा राइस करेंगा, तो थोड़ा बैटर मेरा बच गया है, वो मैं दुबारा नेक्स पैच में मनाऊंगी, अब इसे हम स्टीम होने के लिए रखेंगे, मैंने एक बगोना, गरम होने रखा है, इसमें थोड़ा सा पानी है, म और इसे जख कर, 15-20 मिनिट, डिपेंड करता है, 15-20 मिनिट में हम बीच में एक बार चेक करेंगे, मैं आपको दिखाऊंगी, 15-20 मिनिट से लग जाते हैं इसे, मीडियम आज पे इसे स्टीम होने दीटे है, आएए फ्रेंड्स, इसे चेक करते हैं, लगभग 25 मिनिट हो चुके हैं, 20 मिनिट में मैंने इसे चेक किया था, यह थोड़ा गीला था, अब यह देखिए, यह पूरी तरह से सूख चुका है, यह टेस्ट करने का तरीका है, इसको आप एक नाइफ को अंदर डालिए और यह पूरी तरह से ड्राय निकलेगा, तो अ एक पैन को गरम करके उसमें एक से देर चमच्च ऑइल डालिए और इसे गरम होने देजिए, इसमें एक पिंच नीच, आधी चमच राई, दो हरी मच्चें प्लेट कीवी और कड़ी पत्ता, यह डालें और हमारी टेमच्च प्लेट कीवी और कड़ी पत्ता, यह डालें, आधी तयार है, यह देखिए दोस्तों यह बिल्कुल तयार है, थड़ना होने के बाद मैंने इसके पीसेस कट कर लिये हैं, और यह टैमपरी मैंने आड कर दी है, इसे मैंने कोकनट छिटनी के साथ सर्व किया है, थोड़ा सहरा भेलिया, गानिश के लिए, और इसे आप इंजोई करिए कोकनट छिटनी के साथ, और आप यह जाना चाहते हैं, तो मैंने इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं, और यह देखिए दोस्तों, यह बन कर बिल्कुल तयार है, इंजोई करिए, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज इसे लाइक और सब्सक्राइब करिए, और इसे ट्राय जरूर करिए, ट्राय करने के बाद, कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताईए, आपको कैसा लगा, थैंक य थैंक य वो ओचिन